नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनावों का शंखनाद हो चुका है और इसके बाद से ही लगातार bihar एनडीए में भी खटपट जारी है। आपको बता दें कि एक तरफ जहां विधानसभा चुनाव का ऐलान तो हो चुका है, मगर अभी तक बड़े भाई भाजपा ने जदयू को एक भी सीट नहीं दी है। अर्थात यह साफ हो गया है कि सीट शेयरिंग को लेकर दोनों पार्टियों के बीच अभी भी मतभेद बने हुए हैं। मगर जिस प्रकार से लगातार बयानबाजी सामने आ रही है सम्राट अशोक को लेकर, और अब यह सम्राट अशोक से बढ़कर जो विवाद है वह शराबबंदी तक पहुंच गया है, जिसमें बीजेपी के नेता कटाक्ष कर रहे हैं सीधे जेडीयू पर। वह लगातार सवाल पूछ रहे हैं कि शराबबंदी कहाँ है, आखिर किस प्रदेश में शराबबंदी है, क्योंकि लगातार अगर शराबबंदी की बात करें तो कल फिर नालंदा जिले में ही करीबन सात से आठ लोगों ने जहरीली शराब पीकर अपनी जान गंवाई है, जिससे यह साफ हो गया है कि शराबबंदी सिर्फ कागजों में दिखाई देती है, आम धरातल पर शराबबंदी कहीं नहीं है। जिसको देखते हुए यह साफ हो गया है कि अब भाजपा और जेडीयू के बीच की ये जो किचकिच है, जो bihar एनडीए में जो मतभेद है, लगातार बढ़ते जा रहा है, जिसका सीधा असर शायद उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनावों से भी देखा जा रहा है, क्योंकि अभी तक भाजपा ने जेडीयू को कोई सीटें नहीं दी है। देखिए हमारी इस रिपोर्ट में किस प्रकार से जेडीयू के महासचिव केसी त्यागी ने यह बयान दे दिया है कि अब जेडीयू अकेले दम पर चुनाव लड़ने जा रही है। सत्ता के साझेदारों के बीच सम्राट अशोक को लेकर शुरू हुई किचकिच अब शराबबंदी के विवाद पर आकर ठहर गई है। भाजपा, जदयू और मांझी की पार्टी इन मुद्दों पर क्यों उलझी है, यह समझना मुश्किल भले ही दिख रहा हो, लेकिन यूपी की राजनीति इनसे जुड़े सारे सवालों का जवाब दे रही है। जदयू के नेता केसी त्यागी ने यूपी में भाजपा जदयू टूटने पर बयान जारी कर दिया है। उनके मुताबिक यूपी में जदयू अकेले दम पर चुनाव लड़ने जा रही है। जदयू के एनडीए में शामिल नहीं हो पाने की सबसे बड़ी वजह वहां के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को माना जा रहा है। बताया जा रहा है कि bihar भाजपा के सहयोगियों को गठबंधन में शामिल नहीं करने का वीटो योगी ने ही रखा है। ऐसे में bihar में भाजपा और जदयू के रिश्ते के बीच तनाव लगातार बढ़ रहा है। कभी सम्राट अशोक का मुद्दा तो कभी शराबबंदी कानून, इन मुद्दों पर जदयू के नेता भाजपा पर आक्रामक है। इस तल्खी को जीतन राम मांझी की पार्टी हम और बढ़ा रही है। मांझी मौका मिलते ही भाजपा पर bihar से लेकर यूपी तक बयानी हमले कर रहे हैं। हम और जदयू के इन बयानी हमलों पर भाजपा के कुछ नेता पलटवार कर रहे हैं। प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने अभिषेक झा को यह टिप्पणी दे दी है कि मीडिया से बाहर निकलिए और शराबबंदी की सच्चाई का पता आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। भाजपा के नेता और सरकार के मंत्री नितिन नवीन ने भी झा को मर्यादा में रहने की नसीहत दी है। तो bihar एनडीए में फिलहाल सम्राट अशोक का मुद्दा अभी गरमाया हुआ है। सम्राट अशोक का मुद्दा तो गर्म था ही, अब सीधे शराबबंदी पर बात आ गई है।
एक तरफ जहां भाजपा की ओर से जदयू पर लगातार पलटवार किया जा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ जदयू की ओर से भी अब आक्रामकता दिख रही है। आपको बता दें कि इसका सीधा कारण बताया जा रहा है कि यूपी विधानसभा चुनावों में भाजपा का अभी तक जदयू को एक भी सीट ना देने का यही कारण है, क्योंकि लगातार जदयू की यह आशा थी कि भाजपा उन्हें सीट देगी, मगर अभी तक फिलहाल जदयू की को एक भी सीट भाजपा ने नहीं दी है। महासचिव केसी त्यागी ने साफ कह दिया है कि अब जनता दल यूनाइटेड को अकेले ही चुनावी मैदान में उतरना पड़ेगा और वहां पर थोड़ी बहुत जीत हासिल करनी होगी। लगातार खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।